कृषि कानून का विरोध कर रहे किसानों के समर्थन में अब कांग्रेस विधायकों ने मैदान संभाल लिया है, जहां किसानों की समस्याओं को लेकर विधायक JituPatwari, विशाल पटेल और संजय शुक्ला सांसद शंकर लालवानी से मिलने के लिए उनके आवास पर पहुंचे और उन्हें एक ज्ञापन सौंपा। किसानों के समर्थन में कांग्रेस विधायकों ने संभाला मैदान। खुद ट्रैक्टर चलाकर सांसद को ज्ञापन देने के लिए पहुंचे विधायक JituPatwari. पटवारी के ट्रैक्टर पर विधायक विशाल पटेल और संजय शुक्ला भी आए नजर। कांग्रेस विधायकों की तिकड़ी ने सांसद के सामने रखी किसानों की समस्याएं। कृषि कानून के विरोध में राजधानी दिल्ली की सीमाओं पर धरने के लिए बैठे किसानों का समर्थन करने के लिए कांग्रेस ने भी मैदान संभाल लिया है, जहां इसके लिए विधायक JituPatwari के ट्रैक्टर पर बैठकर विधायक संजय शुक्ला, विशाल पटेल और शहर कांग्रेस अध्यक्ष विनय बाकलीवाल सांसद शंकर लालवानी के सरकारी आवास पर पहुंचे, जहां इन नेताओं ने सांसद को किसानों की समस्या बताने के साथ ही किसानों के समर्थन में एक ज्ञापन भी सौंपा। सांसद को ज्ञापन सौंपने पहुंचे विधायक JituPatwari ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि हमने ज्ञापन देते हुए मांग की है कि मंडी पर किसान का अधिकार होना चाहिए, न कि व्यापारी या उद्योगपति का।
शंकर लालवानी जी हमारे सांसद हैं और जनप्रतिनिधियों का एक परिवार होता है। हम कांग्रेस से चुनकर विधायक है, पर सबसे पहले हम जनप्रतिनिधि है, जनता के प्रति हमारी जवाबदेही है। जो तीन कानून देश में सात महीने से किसान जिसका विरोध कर रहे हैं, उसको लेकर पूरे देश में आशंका बढ़ती जा रही है। सरकार ने जिस तरीके के वक्तव्य समय समय पे दिए, वो किसानों के समझ से परे है। हमने मांग की कि स्टॉक लिमिट आप अनलिमिटेड करोगे तो कालाबाजारी बढ़ेगी, इसको हटाओ। हमने मांग की कि मंडी पर किसान का एकाधिकार होना चाहिए, न कि व्यापारी का, न कि उद्योगपति का। इसलिए मंडी एक्ट में आप संशोधन जो कर रहे हो किसानों के हित में नहीं है। और तीसरा हमने कहा कि जब आप स्टॉक की लिमिट घटा रहे हैं तो अनलिमिटेड स्टॉक रखने की आप छूट दे रहे हैं, तो फिर मिनिमम सपोर्ट प्राइस किसान के फसलों की होनी चाहिए और ये कानून में लिखा होना चाहिए। तो क्यों नहीं लिख रहे हैं? केवल बयान से बात क्यों करना चाहते हैं, लिख के बात क्यों नहीं करना चाहते हैं? उनके सकारात्मकता से उनने सारी बातें सुनी है। हमें आशा है वो प्रधानमंत्री तक हमारी बातें ले जाएंगे। हम एक जनप्रतिनिधियों का क्या व्यवहार होता है मध्य प्रदेश और इंदौर शहर में, उसकी एक अच्छी मिसाल है। मैं साधुवाद देता हूं हमारे सांसद को, जिन्होंने हमें मिलने का समय भी दिया और पोहे भी खिलाए। मैं मानता हूं कि ये एक इंदौर का अपना कल्चर है, इसको और बल मिलना चाहिए। जनप्रतिनिधि एक होते हैं और जनता के लिए होते हैं, इस भाव को और आज जगाने का अवसर मिला। धन्यवाद।
विधायक विशाल पटेल की माने तो काले कानून को लेकर सांसद शंकर लालवानी के समक्ष किसानों की बात रखी गई है। उम्मीद है कि सांसद इन बातों को प्रधानमंत्री के सामने रखेंगे।
सर्वप्रथम तो माननीय सांसद जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि जैसे हम लोगों ने उनसे समय मांगा, उन्होंने समय भी दिया और हम लोगों ने हमारी जो मांग रखी, जो पिछले कई महीनों से किसान लोग जो बॉर्डर के ऊपर, दिल्ली बॉर्डर के ऊपर जो विरोध कर प्रदर्शन कर रहे हैं, उसके समर्थन में हम लोग आए थे कि जिस प्रकार से काला कानून लागू कर रहे हैं, उसी वही बात हम लोगों ने उनसे रखी है और पूरी उम्मीद है कि वो माननीय प्रधानमंत्री जी से चर्चा भी करेंगे। इसके अलावा विभिन्न मुद्दे थे ग्रामीण क्षेत्र के, जिस प्रकार से बीज नहीं मिल रहा है, कई किसान परेशान हैं, मुआवजा इंश्योरेंस कंपनी ने उनको लेटर जारी कर दिया, लेकिन फिर भी उनका नए नवीन सिरे से कर्ज नहीं मिल पा रहा है उनको। कहीं ना कहीं एक बड़ी समस्या क्षेत्र में आ रही है, सभी ग्रामीण क्षेत्र में। कुछ ऐसे मुद्दे भी थे जो इंदौर शहर को लेकर भी थे, जो आए दिन जो ट्रैफिक जाम हो रहा है उसके लिए भी चर्चा करी हम लोगों ने। चर्चा बंगाली चौराहे का एक बड़ा मुद्दा जो बना हुआ है उसके लिए भी चर्चा करी और पूरा सकारात्मक बात करी है माननीय सांसद जी ने और पूरी उम्मीद है कि इन सबका निराकरण जल्द होगा।
कांग्रेस विधायकों से मिलने के बाद सांसद शंकर लालवानी ने कहा कि वो विरोध के लिए विरोध करने आए थे, कोई ठोस मुद्दे नहीं थे।
देखिए, मुझे लगता है कि वो विरोध के लिए विरोध करने आए थे, कोई ठोस मुद्दे नहीं थे। और जिस कानून को लोकसभा और राज्यसभा ने पास किया है प्रजातांत्रिक तरीके से, उस कानून के खिलाफ वो बोलने आए थे। और जो किसानों की बात करते हैं, वर्षों तक उनकी सरकार रही, सबसे ज़्यादा राज उन्होंने ही किया है देश में, और उसके बाद भी किसानों की ये हालत क्यों हुई है, उनसे पूछना चाहिए। मेरा ऐसा मानना है कि हमारी भारतीय जनता पार्टी की माननीय मोदी जी के नेतृत्व में जो केंद्र में सरकार है, वो पिछले कई वर्षों से किसानों के हित के लिए, किसानों के उत्थान के लिए लगातार काम कर रही है। और उसी के ध्यान में रखते हुए पिछले वर्ष ये तीन कानून जो किसानों के हित में है, और ये हमने ये तो जो आयोग उन्होंने गठित किया था उनके समय, उनकी रिपोर्ट के आधार पे ये कानून बने हैं, जबकि ये उनको ही लागू करना था, उनके समय का आयोग है, उन्होंने ही रिपोर्ट दी थी। और मोदी जी के नेतृत्व में ये किसान के हित में जो कानून हुए हैं, अब किसान पहले ये कंपलसरी था कि अपनी उपज को वो मंडी में बेचता था, लेकिन अब उसको सभी ऑप्शन खुले हैं। वो चाहे तो मंडी में बेच सकता है, वो चाहे तो बाहर भेज सकता है। पहले मंडी में उसका था कि मंडी में बेचना है, अब तो इस शहर में बेच सकता है, दूसरे शहर में बेच सकता है, दूसरे राज्य में भेज सकता है और यहाँ तक कि दूसरे देश में भेज सकता है।
कुल मिलाकर देखा जाए तो किसानों की समस्या को लेकर एक बार फिर से कांग्रेस विधायक मैदान संभालते हुए नजर आ रहे हैं, जहां आने वाले दिनों में इसका प्रदेश की सियासत पर कितना असर देखने को मिलता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, MP news, Indore.
Index medical अस्पताल इंदौर में कोरोना और ब्लैक फंगस के मरीजों को दिया जा रहा है निशुल्क इलाज और निशुल्क दवाइयां। सुरक्षित वातावरण में 18 साल से ज्यादा की उम्र के लोगों के लिए वैक्सीनेशन है जारी।